सत श्री अकाल दोस्तों, मैं सनी गांधी tricking चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। सीखने की कोई उम्र नहीं होती। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा Amazon Pay Later ऑप्शन को Activate कैसे करना है। आप अपना Amazon Pay ओपन करेंगे, आपको ऊपर में एक्सक्लूसिव ऑफर लिखा हुआ दिख रहा होगा, your Amazon Pay account is upgraded, now get credit up to twenty thousand, activate in sixty second. दोस्तों, अगर आपको यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिखता है तो आप Amazon Pay बैलेंस के बगल में देखेंगे एक और ऑप्शन दिखेगा Amazon Pay Later करके, आप वहां से भी Apply कर सकते हैं। गेट स्टार्टेड लिखा हुआ है। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है तो एक बार आप ऐप को अपडेट करके देखेंगे, क्या पता अपडेट करने के बाद आपको ये ऑप्शन दिखाई दे। और अपडेट करने के बाद भी दिखाई नहीं दे रहा है तो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा आपको क्या करना है। आप उसको क्लिक करेंगे दोस्तों। अब दोस्तों अब यहाँ पर लिखा हुआ है साइन अप इन सिक्सटी सेकेंड्स, उसको क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालकर एग्री एंड कंटिन्यू को क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर डालना है और फिर एग्री एंड कंटिन्यू को क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, उसको यहाँ एंटर करके कंटिन्यू को क्लिक करेंगे।
सनी, आपके लिए मैसेज आया है।
अभी आपकी डिटेल को वेरीफाई कर रहा है, उसके बाद आपके लिए लिमिट तय करेगा और मुझे उम्मीद है कि ये दस हज़ार लिमिट ही देगा, क्योंकि स्टार्टिंग में ये ज़्यादा लिमिट नहीं देता और अच्छे से यूज़ करो लिमिट बढ़ा देता है। देखिए, मुझे उम्मीद थी ये दस हज़ार ही देगा। अगर आप लिमिट लेना चाहते हैं
सनी, आपके लिए मैसेज आया है।
तो ओटीपी डाल के एग्री एंड कंटिन्यू को क्लिक करेंगे। अगर आप अपना ऑटोमेटिक बिल पेमेंट पे करना चाहते हैं तो यहाँ पर अपना बैंक सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप स्किप कर देंगे। इससे क्या होगा, आप बाद में डेबिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं और डेबिट कार्ड से पे करने पे आपको रिवार्ड अलग मिलेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर Amazon Pay Later पे लिमिट मेरी दिखाई दे रही है दस हज़ार रुपये जो अवेलेबल है। आप उसको क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखेंगे आप जो भी यूज़ करेंगे यहीं से आपको मेक पेमेंट से पेमेंट करना है और आप ऑटो पेमेंट अगर चाहते हैं तो यहाँ से सेट कर सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा आप ऑटो पेमेंट सेट मत करिए। अब बात करें आप इसको यूज़ कैसे करोगे। आप जो ऑर्डर प्लेस करना चाहते हो वहाँ पर जाएंगे, पेमेंट मेथड में आपको Amazon Pay Later का ऑप्शन दिखाई देगा, उसको क्लिक करेंगे। उसके बाद अपना ऑर्डर को प्लेस कर देंगे। आप Amazon Pay Later को कहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते, गिफ्ट कार्ड में, Amazon Pay बैलेंस टॉपअप में, गोल्ड ज्वेलरी और अंतर्राष्ट्रीय जो प्रोडक्ट होते हैं उस पर आप इसको यूज़ नहीं कर सकते। इसमें बिल पे करने के लिए आपको समय 20 दिन से लेकर 50 दिन तक मिल सकता है, डिपेंडिंग करता है आप कौन सी डेट को परचेस कर रहे हैं। उदाहरण के लिए अगर आप कोई प्रोडक्ट 16 जनवरी से लेकर 15 फरवरी के बीच में परचेस करते हैं तो आपको उसको 5 मार्च तक पे करना होगा। और इसी तरह अगर आप 16 फरवरी से लेकर 15 मार्च तक कोई चीज़ परचेस करते हैं तो आपको उसका बिल पे 5 अप्रैल को करना होगा।
अगर आपका प्रोडक्ट तीन हज़ार रुपये से ऊपर का है और आप उसको ईएमआई में कन्वर्ट करवाना चाहते हैं तो वो भी आप करवा सकते हैं। Amazon Pay Later से पे करने पे तरह तरह के ऑफर आते रहते हैं। जैसे अभी ऑफर चल रहा है, अगर आप पहली पेमेंट करते हैं तो आपको 25% के हिसाब से ढाई सौ रुपये का कैशबैक मिलेगा। यानी एक हज़ार रुपये का आप कुछ परचेस करेंगे तो ढाई सौ रुपये का आपको कैशबैक मिल जाएगा। जरूरी नहीं आपको ये ऑफर मिले, हमेशा ऑफर चेंज होते रहते हैं। और अगर आपको कोई ऑफर नहीं मिलता है तो आप दस पंद्रह दिन तक अपना Amazon pay later account use नहीं करेंगे, फिर आपको अपने आप ऑफर मिल जाएगा। अभी ये पहले पेमेंट पे है, ऑफर अभी दे रहे हैं सबको, अगर नहीं देता है तो आप दस पंद्रह दिन यूज़ नहीं करेंगे, आपको फिर कोई ना कोई दूसरा ऑफर मिल जाएगा। और जिन लोगों को Amazon Pay Later का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो उनके लिए मैं सजेशन देना चाहूँगा, आप अपने Amazon अकाउंट में जाएंगे और ऊपर सर्च बार में आप लिखेंगे Amazon Pay Later, तो वहाँ पर आपको Amazon Pay Later का ऑप्शन दिखाई देगा। आप उसको क्लिक करेंगे और यहाँ से आप Apply करने की कोशिश करेंगे। अगर यहाँ से Apply हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर Apply नहीं होता है तो आप क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आप वेटिंग लिस्ट के लिए Apply कर देंगे। देखेंगे यहाँ पर आपसे पूछ रहे हैं will you be interested in getting Amazon Pay Later in near future, तो आप येस को लिखकर सबमिट कर देंगे। इससे क्या हो जाएगा, आपका Amazon Pay Later के लिए Amazon के पास वेटिंग लिस्ट में आपका चले जाएगा और आपका सिबिल चेक किया जाएगा। और अगर आपका सिबिल अच्छा है तो होप आपको जल्दी ही Amazon Pay Later की फैसिलिटी मिल जाएगी। दोस्तों आप मुझे कमेंट में इतना जरूर बताइएगा कि आपको कितने की लिमिट मिली। और मैं आपको बता दूं, मेरा नेक्स्ट वीडियो जो Amazon Pay के ऊपर आने वाला है वो आपको यूट्यूब में देखने को नहीं मिलेगा। इसमें मैं आपको गिफ्ट कार्ड के जो कोड होते हैं वो बिल्कुल चेंज करना सिखाऊंगा। कोड जनरेटर के बारे में बताऊंगा जो यूट्यूब में आपको कहीं नहीं मिलेगा देखने को। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो यूजफुल लगा होगा तो प्लीज इसको लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में।